हेलो नमस्कार और स्वागत है हमारे चैनल SpotLight पे। आज के एपिसोड में हम SpotLight डालेंगे साउथ इंडिया के एक ऐसी मूवी पे जो कि रिलीज के बाद ही हल्ला बोल दिया था। मूवी इतना डरावना था कि आज भी देखती हूँ तो डर लगता है। आप में से सभी लोगों ने या तो ये मूवी देखा होगा या इसके बारे में सुना होगा। जी हाँ, आज हम बात करेंगे ratsasan movie के बारे में। ratsasan अनुवाद डेमन राम कुमार द्वारा निर्देशित 2018 की भारतीय तमिल भाषा की स्लेश मनोवैज्ञानिक थ्रिलर दो है। फिल्म में विष्णु विशाल, अमला पॉल और सरवनन हैं, जबकि काली वेंकट, विनोदिनी वैद्यनाथन और रामदास सहायक भूमिकाएं निभाते हैं। फिल्म में संगीत और बैकग्राउंड स्कोर घिबरन द्वारा रचित है, छायांकन पी वी शंकर द्वारा किया गया है और संपादन सैन लोकेश द्वारा किया गया है। फिल्म एक महत्वाकांक्षी फिल्म निर्देशक की कहानी बताती है जो अपने पिता की मृत्यु के बाद एक पुलिस अधिकारी बन जाता है और एक सीरियल किलर को ट्रैक करने की कोशिश करता है। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा के लिए 5 अक्टूबर 2018 को रिलीज किया गया था। इसे तेलुगु में रक्षासुडु 2019 और हिंदी में कठपुतली 2022 के रूप में बनाया गया था। शुरुआती दृश्य में दो बुजुर्ग लोगों को 15 वर्षीय स्कूली छात्रा संयुक्ता की लाश मिलती है, जिसकी बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। अरुण कुमार एक महत्वाकांक्षी फिल्म निर्माता हैं जो मनोरोगियों पर एक फिल्म बनाना चाहते हैं। अपने परिवार के कई अस्वीकारों और दबाव के बाद अरुण टीएनपीडी में पुलिस का सब इंस्पेक्टर बन जाता है। अपने बहनोई सीआई दास, जो खुद एक पुलिस अधिकारी है, की मदद से वो अपनी बहन कोकिला डॉस और उनकी बेटी अम्मू के साथ रहता है। अम्मू स्कूल में परेशानी में पड़ जाती है और अरुण से मदद मांगती है, इसलिए वो स्कूल में अपने शिक्षक विजी से मिलती है। वो विजी और उसकी मूक बधिर भतीजी कायल से दोस्ती करता है। इस बीच अरुण एक स्कूली लड़की अमधा के अपहरण की जांच करता है। अमधा के घर में मिली एक गुड़िया पर विकृतियों के कारण अरुण संयुक्ता और अमधा के मामले में समानता पाता है, लेकिन अपने वरिष्ठ अधिकारी एसीपी लक्ष्मी को मनाने की उनकी कोशिश नाकाम हो जाती है। कुछ दिनों बाद अमधा की क्षत विक्षत लाश मिली है। पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर नंदन का सुझाव है कि अपराधी ने संयुक्ता की तरह एक समान कार्यप्रणाली का पालन किया। अगले कुछ दिनों में विजी के स्कूल से मीरा नाम की एक और बधिर लड़की का अपहरण कर लिया जाता है और उसे मार दिया जाता है। खोज की ओर जाता है इनबराज। नए स्कूल अम्मू में एक शिक्षक नामांकित है। इनबराज एक पीडोफाइल है जो लड़कियों को छेड़खानी के लिए मजबूर करता है। अम्मू खुद इनबराज से बाल बाल बचते हैं जब एक अन्य शिकार शर्मी से गुप्त सूचना मिलने पर अरुण उसे पकड़ लेता है। इनबराज एक यौन शिकारी होने की बात स्वीकार करता है, लेकिन हत्या के आरोपों से इनकार करता है।
बचने के लिए वो बंदूक की नोक पर एक पुलिसकर्मी वेंकट को पकड़ता है, लेकिन अरुण ने इनबराज को गोली मार दी। उसी दिन अम्मू को घर पर उसके जन्मदिन की पार्टी से अगवा कर लिया जाता है और अरुण उसकी लाश को उनकी कार की डिक्की में पाता है। चीजों को बदतर बनाने के लिए इनबराज को गोली मारने में लापरवाही के लिए अरुण को निलंबित कर दिया गया। निराश और क्रोधित अरुण अनौपचारिक रूप से कुछ पुलिसकर्मियों की मदद से खुद मामले की जांच करता है। मीरा के हियरिंग एड से एक ऑडियो क्लिप ढूंढते हुए वो एक महिला जादूगर एनाबेला जॉर्ज के लिए एक पियानो धुन का पता लगाता है, जिसने सभी पीड़ितों के स्कूलों में प्रदर्शन किया था। अरुण पाता है कि एनाबेला अपने पीड़ितों को बेतरतीब ढंग से मंच पर बुलाकर चुनती है, फिर वो अगले कुछ दिनों में उन्हें मार देती है और उसका अगला लक्ष्य संजना नाम की एक लड़की होगी। वो उसे चेतावनी देने की कोशिश करता है। लगातार निगरानी के बावजूद उसका अपहरण कर लिया जाता है। अरुण और उसकी टीम उसकी लोकेशन ट्रैक करती है और संजना को मरने से बचाती है। एनाबेला भाग जाती है, लेकिन उसकी असली पहचान एक मैरी फर्नांडीज के रूप में सामने आती है, जिस पर बहुत समय पहले हत्या का आरोप लगाया गया था। अरुण को संदेह है कि चूंकि उसकी पहचान उजागर हो गई है, मैरी अपने तौर तरीकों में लड़खड़ा सकती है और अपने इच्छित लक्ष्यों से विचलित हो सकती है। वो सूचना एकत्र करने के लिए एक सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारी राजमनिकम से मिलता है। राजमनिकम मैरी के बेटे क्रिस्टोफर के बारे में बताता है, जिसे वर्नर सिंड्रोम प्रोजेरिया है, एक हार्मोनल विकार है जिसके कारण वो वृद्ध दिखाई देता है। क्रिस्टोफर शानदार ढंग से जादू के करतब दिखाते हैं और पियानो भी अच्छा बजाते हैं। वो स्कूल में बहिष्कृत है, लेकिन सोफिया नाम की एक लड़की उससे दोस्ती करती है। क्रिस्टोफर सोफिया के लिए भावनाओं को विकसित करता है और वह उसे प्रपोज करता है, लेकिन जब वह उसे ठुकरा देती है तो उसका दिल टूट जाता है, क्योंकि उसकी स्थिति ने उसे नपुंसक बना दिया है और उसके पास प्रेम जीवन नहीं हो सकता है। इस घटना के बाद सोफी ने भी उनसे दूरी बनानी शुरू कर दी थी। उनकी बातचीत सुनी जाती है और क्रिस्टोफर को उसके स्कूल में कई लड़कों द्वारा स्कूल में अपमानित करने के बाद आघात पहुंचा है। मैरी को इसका पता चलता है और सोफी को मौत के घाट उतार देती है, जहां उसे क्रिस्टोफर के साथ गिरफ्तार कर जेल भेज दिया जाता है। उन्हें एक दुर्घटना में मृत माना गया था, लेकिन राजमनिक्कम का कहना है कि शायद मैरी अभी भी जीवित है और एक मनोरोगी बन गई है। अरुण राजमनिक्कम के घर पहुंचता है और उसे मृत पाता है। वो राजमनिक्कम के साक्ष्य देखता है, लेकिन सहायक पुलिस आयुक्त लक्ष्मी उसे हिरासत में लेती है और उसे इस मामले का पालन करने से मना करती है। अरुण को पता चलता है कि राजमनिक्कम ने तस्वीरों से जानकारी निकाली थी, ये खुलासा करते हुए कि यह क्रिस्टोफर मैरी के रूप में प्रच्छन्न था, जो एक दुर्घटना में लंबे समय से मृत था। इससे पहले कि अरुण इस पर कार्रवाई कर पाता, क्रिस्टोफर विजी पर हमला करता है और केयाल का अपहरण कर लेता है। क्रिस्टोफर को पकड़ने की कोशिश करते हुए वेंकट मारा जाता है। केयाल भाग जाता है और डॉक्टर नंदन द्वारा पाया जाता है, जो उसे अपनी सुविधा में छिपाने की कोशिश करता है, लेकिन क्रिस्टोफर नंदन को मार देता है। अरुण समय पर क्रिस्टोफर को ट्रैक करता है और एक लंबी लड़ाई के बाद उसे मारता है और केयाल को बचाता है। मीडिया आखिरकार क्रिस्टोफर द्वारा की गई हत्याओं के अंत की रिपोर्ट करता है और अरुण को अपने सपने को पूरा करने वाले एक मनोरोगी के बारे में एक फिल्म बनाने का मौका मिलता है।